नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ लोकेंद्र मिश्रा और एम विथ Rakesh चैनल पे आप सबका स्वागत है। GOVERNMENT SCHEMES की सीरीज में आज हम डिस्कस करने वाले हैं PM KISAN SAMMAN NIDHI YOJANA के बारे में। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस योजना की शुरुआत कब हुई। तो देखिए, इस योजना की घोषणा की गई थी 1 फरवरी 2019 को। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल जी ने जब 2020 का अंतरिम बजट पेश किया था, उस समय इस योजना की शुरुआत की गई थी। मतलब दो वर्ष पहले, 2021 चल रहा है तो दो वर्ष पहले इस योजना की शुरुआत की गई थी। अब इस योजना में क्या है कि केंद्र सरकार के द्वारा स्पॉन्सर्ड स्कीम है ये, और इसमें किसानों को छह हजार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाएगी। ये छह हजार रुपये तीन अलग-अलग किस्तों में दिए जाएँगे, मतलब हर चार महीने पर एक किस्त जाएगा किसानों के खाते में दो दो हजार का, और ये दो हजार प्लस दो हजार प्लस दो हजार, मतलब कुल छह हजार रुपये सालाना दिया जाएगा किसानों को, तीन अलग-अलग इंस्टॉलमेंट में दिया जाएगा, ये भी आप याद रखिएगा। अब इससे बेनिफिट पाने वाले किसान कौन होंगे? तो ऐसे किसान जो छोटे या सीमांत किसान हैं। छोटे और सीमांत किसान किसको कहते हैं? तो ऐसे किसान जिनके पास दो हेक्टेयर तक की खेती योग्य जमीन होती है, उन किसानों को हम कहते हैं कि वो छोटे और सीमांत किसान हैं। केंद्र सरकार द्वारा तीन किस्त में छह हजार रुपये इन्हें दिया जाएगा। अब ये जो स्कीम है, इसके तहत जो पैसा दिया जाएगा वो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर किया जाएगा, डीबीटी, मतलब डायरेक्ट उनके खाते में, जो भी किसान हैं उनके खाते में डायरेक्ट मनी ट्रांसफर किया जाएगा इस योजना के तहत। ऐसा नहीं है कि कोई बीच का व्यक्ति है, जैसे चेक वगैरह के माध्यम से, ये सारी चीज़ें नहीं होंगी, सीधे अकाउंट में पैसा आएगा। इसके अंतर्गत क्या होगा, बारह करोड़ छोटे तथा सीमांत किसानों को शामिल किया जाएगा और कुल लागत पचहत्तर हजार करोड़ रुपए होगी। लगभग देश के ग्यारह करोड़ किसानों को एक लाख पैंतीस हजार करोड़ रुपए की धनराशि अभी तक बैंक खाते के माध्यम से प्रदान की जा चुकी है। अब हम बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में, बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, CURRENT AFFAIRS से रिलेटेड है और इसको भूलिएगा मत। पहले तो एक पॉइंट हम स्टैटिक का ही यूज कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में मोदी जी ने 24 फरवरी 2019 को इसकी शुरुआत की थी। वहां पर कुछ किसानों को पैसा दिया था, तो जो देने का शुरुआत हुआ, पैसे देने का डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर वाला प्रोग्राम है, वो 24 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री ने गोरखपुर से किया। अब हम बात कर लेते हैं CURRENT AFFAIRS के कुछ बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट्स को, जो कि इसी स्कीम से रिलेटेड है। देखिए, कर्नाटक राज्य को संतानवे प्रतिशत आधार ऑथेंटिफिकेशन करने के लिए पुरस्कृत किया गया। मतलब आधार ऑथेंटिकेशन में, आधार से प्रमाणित करने के मामले में यदि बात करें तो कौन सा राज्य पहले स्थान पर है? कर्नाटक है। अगर फिजिकल वेरिफिकेशन की बात करें तो याद रखिएगा, फिजिकल वेरिफिकेशन के मामले में निन्यानबे प्रतिशत फिजिकल वेरिफिकेशन करके पहले स्थान पर है महाराष्ट्र। याद रखिएगा, फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए कौन है पहला? तो वो है महाराष्ट्र। और सबसे महत्वपूर्ण हमारी परीक्षा के लिए, उत्तर प्रदेश की परीक्षा के लिए, कि यूपी में सबसे फास्टेस्ट इंप्लीमेंटेशन हुआ है PM किसान का।
तो पूछेगा प्रश्न आपसे कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का फास्टेस्ट इंप्लीमेंटेशन कहाँ हुआ है? तो फास्टेस्ट इंप्लीमेंटेशन का जब प्रश्न आएगा तो उसका आंसर आपको देना होगा उत्तर प्रदेश। ठीक है, आशा करता हूं कि आपको सारी बातें PM KISAN SAMMAN NIDHI के बारे में समझ में आ गई होंगी। लास्ट में रिवाइज कर देता हूं। 1 फरवरी 2019 पीयूष गोयल जी ने इसकी घोषणा की। 2020 के अंतरिम बजट में लघु और सीमांत किसानों को, छोटे और सीमांत किसानों को जिनकी जमीन 2 हेक्टेयर से कम होती है, उनको ये दिया जाएगा छह हजार रुपये सालाना तीन अलग-अलग किस्तों में। बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा।